हेलो फ्रेंड्स, हम बात करेंगे फंगल इन्फेक्शन अगर आपको है तो आपको उस दौरान क्या खाना है क्या नहीं खाना है, तो समझते हैं इसके बारे में। इससे पहले एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अपने YouTube channel D R X Rajesh health pharma को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। फंगल इन्फेक्शन काफ़ी कॉमन है, हर किसी में कभी ना कभी होता है। कॉमनली मिडिल क्लास लोगों में जो लोग काम धंधे करते हैं उनमें ये पाया जाता है। फंगल इन्फेक्शन काफ़ी लंबे लंबे समय तक लोगों को रहता है और ये परेशानी है, तो इसमें कुछ ऐसा नहीं है कि आप कोई पर्टिकुलर डाइट ले लें जिससे ये जल्दी ठीक हो जाएगा। बट ये है कि कुछ चीज़ें हैं जिनको अगर आप अवॉइड करते हैं तो फंगल इन्फेक्शन के दौरान जो होने वाली समस्या है उनको जल्दी रिकवर किया जा सकता है। इसमें अवॉइड क्या करना है वो समझना बहुत ज़रूरी है। कई लोगों के लिए खाने की चीज़ों में एलर्जी होती है, तो जब जब आप एलर्जी के कांटेक्ट में आएंगे तो इसमें कई तरह की प्रॉब्लम्स होने लग जाती है। हो सकता है प्रॉब्लम में किसी को सूजन आ जाए, चकत्ते पड़ जाए, छींकें आने लगे, खांसी आने लगे, खुजली चलने लगे, तो खुजली चलना भी एलर्जी का कारण है। तो हमें ऐसे खाने से बचना है जिससे हमें एलर्जी होती है या जिसको खाने के बाद हमें खुजली चलने लग जाती है। कुछ लोग होते हैं जिनको बैंगन खाने से मसूड़े में दर्द होता है, मसूड़े में इरिटेशन होता है, तो क्या नहीं खा सकते उसको हम यहाँ पे समझेंगे। तो मीठी चीज़ों को जितना हो सके अवॉइड करें। बैंगन, मसूर की दाल, कॉफ़ी, गुड़, चाय, ये सारी चीज़ें अवॉइड करना है। और जब जब व्यक्ति को फंगल इन्फेक्शन होता है और जब आप खुजलाते हैं तो वो फैलती है, नेल्स में इन्फेक्शन आ जाता है और वो दूसरी जगह भी फैलने लगती है, तो नाखून बिल्कुल भी नहीं लगाना है उस जगह पे। दूसरी बात, इम्यूनिटी को बूस्ट करना है तो ऐसे फ्रूट्स लें जिससे इम्यूनिटी हमारी बूस्ट हो जाए, जैसे विटामिन ए है, विटामिन सी है, और शक्कर, मिठाई, पेस्ट्री, आइसक्रीम ये ज़्यादा से ज़्यादा अवॉइड करें। तला भुना, नमकीन ये भी अवॉइड करना है। और फंगल इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट में मैंने ऑलरेडी पहले वीडियो बनाई है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो ये था हमारा फंगल इन्फेक्शन में क्या खाना है क्या नहीं खाना है डेली चार्ट के बारे में। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। So bye bye, take care, thanks for watching.